इस सेशन में हम विबन देशों के संसत के नाम को ट्रिक से याद रखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं इसमें लगबग 40 प्लस जो है देश है और उनके संसत के नाम हम आपको ट्रिक से याद कराएंगे सबसे पहले देखिए भारत तो भारत को जो है भारत के संसत को हम संसत ह क्याते हैं इसके लिए कोई एक्स्रा पॉइंट नहीं याद करने की जुरूत नहीं है उसके बाद USA, USA का भी बहुत ही फेमस है कॉंग्रेस याद रखीगा हाला कि मैं आपको ट्रिक बता देरी हूँ कि कॉंग्रेस जो है किन किन देशों का है तो आप क्या कर देखिए उत्तरी और दक्षडी अमेरिका को देखिए तो अगर हम एक रफली मैप बनाए तो यह माली जे उत्तरी अमेरिका है और इसी से ठीक स एक क्या चलता है इन तेनों की जो है देशों के संसेत का नाम वह ओंग्रेस है तो थरी अमेरिका और अचरमेरिका के उसके बइचरों के कहलें लिए तो निहें के पीछे-चरों aufgeो धनैगे चैके तोивать वे A, B, C, D ये याद रखे हैं कैसे याद रखेंगे A से हम बनाएंगे Australia B से बनाएंगे Britain C से हम बनाएंगे Canada और Columbia और D से बनाएंगे दच्छड अफरिका तीक है D से हम क्या बनाएंगे दच्छड अफरिका ये फिर से आपको रिपीट करा दे रहे हैं ये चार हो गए, चारो देशों के जो संसत का नाम है, पार्लियमेंट है, तो ब्रिटेन हो गया, पार्लियमेंट, ऑस्ट्रिलिया हो गया, पार्लियमेंट, सी से कैनाडा हो गया, पार्लियमेंट, उसके बाद देखिए, दचिर अफ्रिका, दचिर अफ्रिका भी हमने बताया नेशनल पीपल्स कॉंग्रेस कैसे आल रखेंगे अमेरिका इक बहुत ही टाकतवर देश है उधर के साइड में और इसके बाद इधर अगर देखा जाए यानि इंडिया के पास देखा जाए तो सबसे टाकतवर क्या है कहने को जो है वो चीन है चीन तो अब देखिए इधर इ अब हम आभको बताते है किनकिन देशों के जो नाम है वो संसत का नाम जब नाम है तो इसी रहने दीजे अभी उचके बाद अफगानिस्तान अफगानिस्तान तो सबसे पहले हम देखते हैं नेपाल और बांगलादेश ने भारत से जो है कुछ कुछ चीजे ली हैं क्या क्या ली है अपनी संसत का नाम रखने के लिए तो नेपाल ने ये देखा कि भारत में पंचाइधी राश्टी बहुत चलती है तो ये इसके पी में आ रहा है नेपा पंचाइध र gosh ने अधीया रहती है तो इसने क्या रख दिया जाति है संसत के नाम ठिके तो नेपाल और भांग Western या देखिए नाम है इंका नाम यीतुत छीव कि विभाणा Dzैथ हलुताव है ना बड़ा अजीब है तो प्यू दांग्सू हलु ताओ कैसे याद रखेंगे है म्यान मार यानि बिचारे को इतना मार दिया गया कि उसका हलुआ बन गया जैसे तवे पे बनता है सब्सक्राइब हलुआ बन गया तवे पे तो म्यान मार इतना मारा गया कि उसका हलुआ बन एस एच ओ एन जी डी यू ठीक है तो शोंग्डू कहींगे यह आपको हिंदी में लेकिन यहाँ पर साइलेंट होता है तो इसको पढ़ेंगे शोंग्डू तो शोंग्डू को कैसे आप देखेंगे भूटान देखेंगे अगर कोई भुट्टा खाते-खाते क्या गा रहा है स शोंग्डू भुट्टा खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-खाते-ख वह दीवान निखारा। आपनें अगर मजलिस से ही मुझण से ही है तो खैर हम तो को बता रहें अगर माल्दीव का लोकेशन देखा हुगा तो स्री तो यह इसमें संसर्ब करहाम हाउस और अलेग तो अलग अलग हाउस बने होते हैं यह जैसे आपते हैं।ar यह केड़ा ऐक चाल करें जो है और अपने अपने हाउस को क्या कर रहा है पर आपने हाऊस को रिप्रेजेंट करते हैं तो न्यूजेलेंड का संसत का नाम हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव वसके बाद फ्रांस फ्रांस का भी नैशनल असामली इसे भी आम यहाद करेंगे बस ध्याना किया ने अब बताएंगे यह खता दो थोड़ा इस पेंट इस नो है है एक पन रखेती है प whether इंस रखर आप कुछ से बंके मया इतल है उमOnce हमारे पास हम्मारी होता है टो हम ढ़ित हम ब्रांदी चीज़ों लगे रहते हैं प्रांदेन तुड्स पर क्या लगे रहते हैं । है ना कि यह इस company का है यह उस company का है तो Germany money से हम branded चीज़े खरीदे हैं वह भी टैयग लगे हुए तो branded चीज़े टेग लगे हुए तो ब्रैंडट चीज़े तेट लगवते हैं यानि बुंडस तहीं ब्रैंडेट टक Looking put किसھی संसत calam का नाम है यह जर्मनी की संसत का नाम है मंगोलिया मंगोलिया को कैसे तो और रखेंगे डेखेय है मंगोलिया को संसत नाम है वह स्टेट ग्रेट खुर ल तो बस इतना हाब रखे खुरल अलग सा नाम है यह हुदिया आजाएगा इध्यान में आ जाएगा तो मंगोलीय से बनाएंगे जब पशली चलती है तो कोघن अंवे नहीं चलती हो चोले से खुले और नहीं जलती है तो घुझा ना से तोちは मझली unos माल ले गया, तो इरान का भी मजलिस है Switzerland, Switzerland का बहूत ही असान है Switzerland के एक बहुत ही फेमस किलाड है Rosal Federal Rohal Federal को जानते होंगे तो Federal से बनाएंगे Federal Assembly उसके बाद Israel, इस्राइल की संसरत का नाम ही NASET, बस एक क्लाइन आद रखेगा New Set New Set S.E.T. Set Is Royal Royale यानि जो नया सेट वो क्या है रोयल है तो न्यू सेट इस रोयल से इसराइल होगे न्यू सेट इसराइल दोनों आपको याद होगे इसराइल का किसा संसत का क्या नाम है न्यू सेट ने सेट सॉरी वसके बाद ताइवान ताइवान की संसत का नाम है यूवान तो कैसे याद बहुत सवीट चीजे खाने से खाना क्या रिस्की है तो रिक्स से बनाएंगे रिक्स डॉग क्सि ने पूछा कि तुमने कुछ बढ़ाै वड़ी बनाएंगे नौर्वें पोलान में बिदीए नैशनल असेमली यह अभी हमको बताएंगे उसके बाद मिश्ड का जो पीपल से शैमली दोनों हमको सेपरेड बताएंगे उसके बाद आयरलेंड अरेलेंड की उस अंसत का ना नेचलन शैंबली तो तुर्की भी पिरेंट नेचलन असेंबली तो तुर्की भी शोनी थे में को यहां पर बता रहे हैं घ्र, तुर्की तुक्का लगा लगा को फिरेंट पास हो गया तो अब तो ग्रेंड पार्टी बनती है तो ग्रेंड से ग्रेंड नेशनल असेमली देनमार्क का क्या है संसत का नाम है पार्लियमेंटू इटैलियानो तो इसकी कोई ट्रिक नहीं है तो इसकी को जांते है अब यहां टानाशाही कुछ जादे ही चलती है तो उठरी कोरिया जू है वो खुद को सबसे Supreme मानता है कहता है मैं ही सबसे Supreme हूँ और कोई भी नहीं है तो उत्री Korea क्या है Supreme People's Assembly Supreme People's Assembly लेकिन जो है दच्चडी Korea ना है याणि ऐसा ना है उत्री Korea की तरह ना है तो ना से National Assembly दच्चडी Korea बहुत अच्छा है तो दच्छडी Korea जो है वो दच्छडी Korea कि तरह ना है ना से National Assembly उसके बाद Philippines Philippines देख़े भाई Philippines यानि Philippines ने सूचा मैं आपनी संसट का क्या नाम रखूँ इसने सूचा कि एक कुछ ऐसा नाम रखते हैं कि लोगों को अच्छा फील आए है ना तो इसने अच्छा फील आने के लिए बहुत ही असान नाम Congress रख लिया क्योंकि Congress नाम से भारती बहुत अच्छी खासे वाकिफ होते हैं तो अच्छा फील आने के लिए से हमने संसट का क्या नाम रख लिया Congress साथी अरब साथी अरब मुस्लिम कंट्री यह तो इसका नाम भी कुछ ऐसा है मजली से शूरा है उसके बाद अजरबाइजान का क्या है मैली मजलिस तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं जैसे माली जे अजरबाइजान यानि जो भाईजान है वो सिफ मेरे हैं मेरे से मेली और मजल चिनीशिया, चिनीशिया का निशनल असेमलि को शियो क्या है वह पे पेपल क्या है थाया न मेट हो तक चेल या निशनल उसके भाद लिथू, अगर देखेंगे लिथू, जास यजाए लग yaz है तो लेटू से लेटू आनिया होगे यह पूरे आपके 45 होगे अब आस ख़ली हम आप में आपको बताना है National Assembly और People's Assembly में कौन-कौन से देश आते हैं अब हम National Assembly के बारे में देख लेते हैं किन-किन देशों के जो है संसत का नाम National Assembly है तो इसके यादकनी की बहुत यह असान श्रिक हम आपको बढ़ा रहे हैं देखे, सबसे पहले देखे, पापा पापा, पापा को इंगलिश में क्या कहते हैं, फादर चीक है, फादर किसी के पापा है, है ना, वो बहुत ही तू-तू कर रहा है तू-तू, या फिर देखे, पापा से सबसे पहले हम बनाएंगे पाकिस्तान तो जो पाकिस्तान है, वो हमेशा तू-तू करता रहता है दूसरे देशों के साथ तू-तू करता रहता है पाकिस्तान तो यह चीज हो क्या, पापा, यानि फादर क्या करता रहता है P से पाकिस्तान करता रहता है तूटू करता रहता है अब ये पाकिस्तान जो है वो क्या है एकदम नल्ला है है ना क्या है नल्ला है नल्ला से बनाएंगे नैशनल असेंबली एन ए से बनाएंगे नैशनल असेंबली सभी को पता है पाकिस्तान क्या नल्ला है तो NA से बनाएंगे National Assembly तो पाकिस्तान की संसत का क्या नाम है National Assembly क्योंकि वो नल्ला है तो जाईर सी बात है इन सभी में जाएंगे वो सभी नल्ले होंगे उसके बाद देखी PA PA से तो कोई देश का नाम है नहीं तो ऐसा समझते हैं कि PA से इससे similar इससे related किस देश का नाम हो सकता है तो इसको PA के जग़ा PO कर दीजे तो PO से क्या मनेगा पोलेंड तो पोलेंड की जो है संसत का नाम ही क्या है National Assembly FA, FA से हो जाएगा समझ लीजे France तो कि F से Finland भी आप सोच सकते हैं लेकिन एक बार Finland बोली है एक बार France बोली है कौन सा जादे suitable लग रहा है France जादे suitable लग रहा है तो कि हम यहाँ Father और France Father France ठीक है तो Father यानि France की भी क्या है संसत का नाम National Assembly है उसके बार TU से तुर्की एक TU से बनाएंगे Tunisia तो तुर्की का हमने बताया था कि तुर्की क्या करता है अगर आपने तुक्का लगा लिया किसी ने तुक्का लगा के पास हो गया तो क्या मांग रहा है वो उसके दोस्त क्या मांग रहे है Grand National Party दो Grand National Assembly है हम Grand Party मांग रहे हैं तो यहाँ से हम बनाएंगे Grand National Assembly तो यह इसलिए आपको एक्स्टा बता दिये क्योंकि इसके नाम में National Assembly है लेकिन इसका याद रखेगा National Assembly नहीं है इसका नाम क्या है इसके संसत का नाम तुर्की के Grand National Assembly है चुनिश्या का संसत का नाम भी क्या है National Assembly है और South Korea के जो है संसत का नाम भी National Assembly है और North Korea के जो है संसत का नाम क्या था हमने बताया था North Korea हमें अपने आपको बहुत ही सुप्रीम समाजते है तो Supreme People's Assembly है उसका National Assembly नहीं Supreme People's Assembly है और South Korea जो है North Korea की तरह ना है ना है से National Assembly हमको बताया था देखिया उसके बाद देखिए पीपल्स असेमली तो पीपल्स असेमली बहुत ही कम देशों का नाम है क्या है एजिप्ट का है शेसिल्स का है उसके बाद South Korea का क्या है Supreme People's Assembly है तो याद रखिए गई है तो यही थी पूरी ट्रिक मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में